डिजिटल, डिजिटल, डिजिटल करते हुए भारत में ये तो एक क्लिक पर हो जाना चाहिए, ये डेटा रेडिली अवेलिबल है, लेकिन उसके बावजूद भी SBI उसको सारुजनिक क्यों नहीं करना चाहता है, क्यों चुनाओ के बाद सारुजनिक करने की सारी कवायद की जारी है, इसका जवाब तो SBI और सरकार ही दे पाएगी. जीत साबित हुई, लेकिन पिछले आम चुनाव सहित कई चुनाव इनहीं गैर कानूनी फंड्स पर लड़े गए हैं, इस मुद्दे पर पहले ही सुनवाई करना और निर्नय देना उचित होता, लेकिन अदालत ने ऐसा नहीं करने का फैसला किया, राज्यसभा सीट से पु जोजना की घोशना नरेंद्र मोधी सरकार ने 2017 के केंद्रिय बजट के माध्यम से की थी, बॉंड राजनेतिक दलो के लिए अज्यात दान दाताओं के माध्यम से ही धन प्राप्त करने का एक तरीका है, बॉंड खरीदते समय दान करता को बैंक को अपनी पहचान बतानी जागर नहीं किया जाएगा. SBI ने अब सुप्रीम कोर्ट से और वक्त मांगा है, SBI का कहना है कि उनको 30 जून तक का वक्त चाहिए इस डेटा को सारवजनिक करने के लिए. विडंबना ये है कि SBI जिसके 48 करोड से ज़्यादा अकाउंट्स है, जिसकी करीब 6,000 ATMs है, जिसकी करीब 23,000 ब्रांचिज है, उस SBI को मात्र और मात्र 22,217 इलेक्टोरल बॉंड का विवरण देने के लिए 136 दिन और चाहिए. ये एक non-transparent योजना साबित हुई. राजनेतिक दलो द्वारा भुनाये गए चुनावी बॉंड के विवरण का खुलासा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से अधिक समय मांगे जाने के बाद विपक्ष ने सत्तारूर भाजपा और भारतिय स्टेट बैंक यानि SBI पर निशा इसे समय लेने वाली प्रक्रिया बताते हुए भारतिय स्टेट बैंक ने सोमवार को सुप्रीम कोर्ट से चुनाव आयोग ECI को चुनावी बॉंड की खरीद पर विवरण जमा करने की समय सीमा 30 जून तक बढ़ाने के लिए कहा तब तक विधानसभा चुनाव की प्रक्रिय समाप्त हो जाएगी कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी ने इसे लोगसभा चुनाव से पहले प्रधान मंत्री मोधी का असली चहरा चिपाने का आखरी प्रयास करार दे दिया विटर पर हिंदी में एक पोस्ट में राहुल गांधी ने लिखा नरेंद्र मोधी ने चंदा कारोबार को छुपाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी है जब सुप्रीम कोट ने कहा कि चुनावी बॉर्ण के बारे में सच्चाई जानना देश के लोगों का अधिकार है तो फिर S.B.I. क्यों नहीं चाहता कि ये जानकारी चुनाव से पहले सारवजने की जाए पूर्फ कॉंग्रेस प्रमुख ने ऐसा भी कहा अपनी ट्रेड मार्क शेली में तीखी टिपणी कर त्रिणमूल कॉंग्रेस नेता महुआ मोहित्रा ने राजिय अरेणदाता और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के बीच बंधन का मजाग बनाया उन्होंने लिखा चुनावी बॉंड का सुप्रीम कोट द्वारा अनेवारे खुला सा कोई माहिने नहीं रखता फायर ब्रांड नेता ने ट्विटर पर एक पोस्ट में कहा SBI और मोधी जी ही एक मात्रव बंधन है जो माहिने रखते हैं सुप्रीम कोट ने विवादास पर चुनावी बॉंड योजना को इस आधार पर समाप्त कर दिया था कि ये नागरिकों के सूचना के अधिकार का उलंगन करती है पांच जजों के सम्विधान पीठ ने SBI को आदेश दिया कि वो इन बॉंड को जारी करना बंध कर दे और इस माध्यम से किये गए दान का विवरण चुनावायोग की वेबसाइट पर दे दे इसके बाद चुनावायोग से कहा गया कि वो इस जानकारी को 13 मार्च तक अपनी वेबसाइट पर प्रकाशित करे खेर इस खबर में बस अतना ही बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए जुड़ रहिए जनसत्ता के साथ शुक्रिया